मेरे को बहुत अच्छा बैंक लगता था मैंने उसमें पैसे इंवेस्ट किये लेकिन वो गिरता चला गया मतलब एक बार वो 400 रुपे पर था तो मुझे वो कोई 90 रुपे 100 रुपे के करी मिल रहा था मैंने खरीद लिए और मुझे लगा बहुत अच्छा बैंक है कि यह बैं पर बैं पता लगा कि वो 100 रुपे से 90 हुआ मैंने और खरीदे 90 से 80 से 70 हुआ मैंने खरीदे और खरीदो बही और सस्ता हो रहा है बाद हम वो 13 रुपे पर आगया पूरी तरह से डूग गया अब वहां से गया डर के लोग भाग जाते हैं यह स्टोरियां सब सुनाएंगे लेकिन मैं आपको एक गवर बात बता हूँ, Yes Bank के पैरलली में SBI Bank में भी पैसा लगा रहा था, मेरा एक फेवरेट शेर है, आज मैं आपको फेवरेट शेर बताने वाला हूँ, तो SBI Bank मेरा फेवरेट शेर है, मैं Yes Bank के साथ SBI Bank में भी पैसा लगा रहा था, आज Yes Bank से डबल पैसा मेरा SBI में लगा हुआ है और वो SBI का पैसा कितना हो चुका है तीन मतलब अगर बोलें डबल लगाया था तो जितना भी पैसा वो डेट गुना हो चुका है क्योंकि तब मैंने बहुत सस्ते में खरीदा था तब बहुत सारे बैंक के शेर गिर रहे थे तब Yes Bank का शेर गिर रहा था तो SBI Bank का शेर भी खरीद रहा था मैंने SBI Bank के शेर भी खरीदे अब आपको डर वाली चीज़ बताए का हौई Yes Bank गिर गया लेकिन मैं आपको ये भी बता दूँ कि जितना मेरा नुकसान Yes Bank में हुआ था उससे डबल फायदा मुझे SBI Bank में हुआ क्योंकि आज SBI Bank का जो मैंने बहुत सस्ते में खरीदा था SBI Bank का आज शेर कम से कम कितने गा 430 रुपे पे ट्रेड कर रहा है और मैंने बहुत सस्ते में खरीदा था तो मेरा वो लोफ कवर हो गया मैं आज बहुत अच्छे प्रॉफिट में चल रहा हूँ यह स्टोरिया कोई नहीं बताएगा क्योंकि आपको सब डराके रखना चाहते हैं मत आओ मत आओ मत आओ अरे आओ मजा आता है और अब आपको सवाल ही उठते में पैसे कहां से लाई